क्या किसी ब्रेकआउट के आने से पहले यह बताया जा सकता है कि इस ब्रेकआउट के बाद प्राइस बड़ी तेजी से भागेगा, रॉकेट हो जाएगा? क्या किसी ब्रेकआउट के आने से पहले यह बताया जा सकता है कि यह ब्रेकआउट फेल होगा या सफल होगा? जी हां, ये दोनों चीजें पहले ही बताई जा सकती हैं और इनको बताने के लिए आपको जानना जरूरी है the greatest breakout strategy ever. और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ब्रेकआउट ट्रेड करने का सबसे दमदार तरीका कौन सा है, और वो भी केवल पांच मिनटों में। तो पांच मिनट निकालिए, स्टॉप वॉच ऑन कीजिए और वीडियो देखिए। नमस्कार, जय श्री राम। देखिए, अगर आपको ब्रेकआउट ट्रेड करके जबरदस्त पैसा कमाना है, हर महीने कमाना है, तो जैसा मैं आपको कह रहा हूं बिल्कुल वैसा कीजिए, वक्त जाया मत कीजिए। याद रखिए, जाया किया हुआ पैसा वापस आ सकता है, लेकिन गवाया हुआ समय वापस नहीं आता। तो आइए फटाफट पांच मिनट में मैं आपको बताऊंगा the greatest breakout strategy ever. और देखिए, स्ट्रेटजी भी इतनी सटीक और इतनी सिंपल कि कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकता है। बस आपको चार मूविंग एवरेजेस की रेखाओं की चोटी गूंथनी है। अब देखिए, समझ नहीं पाए होंगे आप, तो आइए मैं समझाता हूं। चार्ट खोलिए कोई भी और उस पर डालिए एक के बाद एक चार मूविंग एवरेजेस। नहीं समझ पाए ना, अभी समझ जाएंगे। चार्ट खोलिए कोई भी और जैसा मैं कह रहा हूं बिल्कुल वैसा कीजिए। तो आइए डाल करके देखते हैं इन चार मूविंग एवरेज की रेखाओं को, जिनके जरिए ब्रेकआउट के आने से पहले ही ब्रेकआउट के आने का पता आपको लग जाएगा और the greatest breakout strategy ever तक आप पहुंच जाएंगे। तो क्या है ये चार मूविंग एवरेजेस? देखिए, एक नहीं डालना है, दो नहीं डालना है, आपको चार मूविंग एवरेजेस की लाइन चाहिए। ये लाइंस होंगी 30 days simple moving average, 40 days simple moving average, 50 days simple moving average और 60 डेज सिंपल मूविंग एवरेज। चार रेखाओं को एक साथ एक ही चार्ट पर आपको डाल देना है। आइए झटपट चारों एवरेज की रेखाएं चार्ट पर डाल करके देखते हैं। तो ये आ गई 30 डेज, ये आ गया 40 डेज, ये है 50 डेज का सिंपल एवरेज और ये है 60 डेज का सिंपल एवरेज। याद रखिएगा, इसमें कोई गफलत नहीं करनी है और ना ही कोई छेड़खानी करनी है। आप में से कुछ ऐसे तीस मार खान जरूर होंगे जो सिंपल की जगह एक्सपोनेंशियल, एक्सपोनेंशियल की जगह वेटेड एवरेज इस्तेमाल करने का प्रयास करेंगे। कोई भी और एवरेज इस्तेमाल नहीं करना है, सिंपल एवरेजेस का इस्तेमाल करें। मेरी बात को ध्यान से समझिए। चार एवरेजेस स्क्रीन पर डाले। अब आप देख रहे हैं कि अभी अगर आप चार्ट देखते हैं तो चारों रेखाएं बिल्कुल सुलझी हुई नजर आएंगी आपको। एक दूसरे से इनकी दूरी अच्छी खासी है, रेखाएं सुलझी हुई हैं, लेकिन कभी-कभार ये रेखाएं उलझ जाती हैं, एक दूसरे के बड़े करीब आ जाती हैं, बिल्कुल चिपक करके एक चोटी बन जाती है। और यही समय है जब आपको ट्रेड का अवसर पहचानना है। यह है ब्रेकआउट का समय। देखिए, जब ब्रेकआउट आने वाला होता है ठीक उससे पहले ये रेखाएं करीब आकर के आपस में गुत्थम गुत्था हो जाती हैं और वही मौका आपको पहचानना है। तो देखा आपने कि कभी एवरेजेस बिल्कुल सुलझ के अलग हो जाते हैं और जब पास आते हैं, एक दूसरे के करीब आते हैं, उलझ जाते हैं, गुथ जाते हैं, तब आता है बड़ा धमाकेदार breakout, the greatest breakout ever. और इसको पहचानने का तरीका बहुत ही आसान है। अब मैं आपको दिखाऊंगा कुछ एग्जाम्पल्स और उसके बाद आपको बिल्कुल साफ हो जाएगा कि किस तरह से बड़े ब्रेकआउट्स, यानी कि वो ब्रेकआउट्स जिनके आने के बाद प्राइस रुकता ही नहीं है, भागता ही जाता है, उन ब्रेकआउट्स को कैसे पहले पहचाना जाता है। तो फटाफट एग्जांपल्स देखते हैं, आइए। तो आइए पहला एग्जांपल देखते हैं। पहला नमूना है मैस्टेक में। ये मैस्टेक का डेली चार्ट है। आप देख रहे हैं कि सारी एवरेज की रेखाएं एक हो गई मार्च में और यहां आपको पता लगा कि बस अब बड़ा ब्रेकआउट आने वाला है। आपने तुरंत तेरह के आसपास एक रेखा खींच दी। यह है ब्रेकआउट का स्तर। और जैसे ही प्राइस ने तेरह के इस भाव को पार किया, मैस्टेक ने सांस लेने के लिए भी रुकना ठीक नहीं समझा, सीधा 2000 का भाव मैस्टेक पर देखने को मिला। आइए एक और नमूना देखते हैं और यह है मिंडा इंडस्ट्रीज का चार्ट। यहां पर भी बिल्कुल उसी तरह आपने देखा कि उलझ गई रेखाएं, सारे एवरेजेस करीब आ गए और यह हुआ जून के महीने में इस तरह का कंसोलिडेशन आता हुआ देखा हमने। 605 का ब्रेकआउट स्तर था, पार हुआ और सीधा Stock 800। यह चार्ट है वेदांता का, जिसमें अब बड़े हाल में ही ये मंजर देखने को मिला जहां पर के रेखाएं करीब आ गई, कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट आया 29 जुलाई को अभी हाल ही में और 315 तक तो वेदांता चला आया है। तो देखा आपने कितना सहज है। याद रखिए छोटी छोटी बातें हैं जो याद रखनी है। सबसे पहले मूविंग एवरेजेस सारे Charting सॉफ्टवेयर में हर वेबसाइट पर उपलब्ध होता है। सबसे सिंपल Indicator है, सिंपल मूविंग एवरेज का आपको इस्तेमाल करना है। नंबर दो चीज जो आपको याद रखनी है कि स्टॉप लॉस रखना अनिवार्य है, विकल्प नहीं है। स्टॉप लॉस कायदे का जरूर रखिएगा, अन्यथा नुकसान के भागी हो जाएंगे आप। साथ ही एक्यूरेट ब्रेकआउट की रेखा बनाना आना चाहिए, तो ब्रेकआउट की लाइन पहले से सही डाल करके रखें, जिससे कि ब्रेकआउट आने पर और ब्रेकआउट लेवल के ऊपर बंदी आने पर आप खरीद पाएं।
चौथी चीज जो आपको याद रखनी है वो है कि पहले से पूर्व निर्धारित एक लक्ष्य रखें, एक टारगेट रखें, वो टारगेट आ जाने पर निकल आए। टारगेट ठीक ठाक रखिए, जो स्टॉप लॉस है उसी के अनुपात में एक ठीक ठाक कायदे का टारगेट रखें, अगले रेजिस्टेंस को भी टारगेट मान करके आप ट्रेड कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटजी, ये है the greatest breakout strategy ever. तो देखिए, केवल पांच मिनट का क्वालिटी टाइम आपने दिया और आपकी ट्रेडिंग में आया बहुत बड़ा अंतर। देखिए, इस तरह खोजे जाते हैं बड़े जबरदस्त इफेक्टिव ब्रेकआउट्स, जिनके आने के बाद प्राइस सीधा रॉकेट हो जाता है। आप अभी तक कर क्या रहे थे? आज ही ये चारों एवरेज की रेखाएं अपने चार्ट पर डालिए और आजमाइए। तो अपने अनुभव मेरे साथ बांटिएगा, अपना ख्याल रखिए, तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। जय श्री राम, धन्यवाद।